जय Hind. National and international day के सीरीज में आज का हमारा डिस्कशन टॉपिक है उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस यानी Uttar Pradesh foundation day. Uttar Pradesh की स्थापना वैसे तो एक अप्रैल वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था, लेकिन 24 जनवरी 1950 को इसका नाम उत्तर प्रदेश रखा गया था। इसलिए 24 जनवरी को प्रत्येक वर्ष उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस मनाता है। इससे पहले उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत था। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। लखनऊ जो कि गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। देश का पहला हेल्थ एटीएम लखनऊ के ही चारबाग रेलवे स्टेशन से लॉन्च किया गया था। लखनऊ जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का निर्वाचन क्षेत्र भी है। लोकसभा सीट है अस्सी, राज्यसभा सीट इकतीस है। कई बार एग्जाम में प्रश्न बना है कि उत्तर प्रदेश सबसे अधिक लोकसभा सीट वाला कौन सा राज्य है, तो उत्तर प्रदेश है। यहाँ पर कुल अस्सी लोकसभा सीट है। सीएम है योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल। काशी जहाँ हाल ही में रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है और पिछले ही वर्ष ज्ञानवापी मस्जिद काफ़ी चर्चे में था, जो कि काशी में ही स्थित है। वाराणसी को ओल्डेस्ट लिविंग सिटी और स्पिरिचुअल सिटी भी कहा जाता है। ओल्डेस्ट लिविंग सिटी यानी सबसे पुराना जीवित शहर और स्पिरिचुअल सिटी यानी कि आध्यात्मिक शहर। सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत वाराणसी से ही हुई थी। सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत प्रत्येक सांसद एक एक गांव को वो गोद लेता है। वह गांव उसके पत्नी का नहीं होना चाहिए और ना ही ना ही उस व्यक्ति का अपना गांव होना चाहिए। बनारस की बात करें तो यहीं पर बीएचयू यानी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है, जिसका स्थापना महामना मदन मोहन मालवीय ने किया था। कानपुर जो कि गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर है। कानपुर को भारत का मैनचेस्टर लेदर सिटी भी कहा जाता है। लेदर पार्क की अभी हाल ही में स्थापना कानपुर में ही किया गया है। मैंने बताया कि लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन से हेल्थ एटीएम की शुरुआत की गई थी, जबकि मास्क एटीएम की बात की जाए तो सहारनपुर से मास्क एटीएम की शुरुआत की गई है। बहराइच में महाराजा सुहेल देव का स्मारक बनाया गया है, जो कि काफ़ी चर्चे में था।
मेरठ में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय बनाया जाएगा। मथुरा में हाथी हॉस्पिटल बनाया गया है, जबकि हाथी रिहेबिलिटेशन सेंटर केरल के कोट्टूर में बनाया गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा जिलों वाला राज्य कौन सा है तो ये उत्तर प्रदेश ही है। कुल पचहत्तर जिले उत्तर प्रदेश में हैं। उत्तर प्रदेश की लखीमपुर जिला जो है वो सबसे बड़ा जिला है। विदेशी पर्यटन के मामले में प्रथम स्थान पर तमिलनाडु था, जबकि उत्तर प्रदेश घरेलू पर्यटन के मामले में प्रथम स्थान पर था। यानी भारत से लोग उत्तर प्रदेश में ज़्यादा घूमने गए हैं और विदेश के लोग तमिलनाडु में ज़्यादा घूमने आए हैं। उत्तर प्रदेश जनसंख्या के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा राज्य है, जबकि क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है। सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा है, जबकि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य सिक्किम है। तो आज का हमारा सेशन यही समाप्त होता है। आप भी अगर कुछ उत्तर प्रदेश के बारे में जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। इस वीडियो को पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप लोगों को। तो अगर कोई उत्तर प्रदेश का विद्यार्थी ये वीडियो देख रहा देख रहा हो तो उसको उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस की बहुत बहुत बधाई। जय हिंद।